दर्या से तूफा से, समंदर से लडेंगे, वक्त आएगा तो ये पत्थर से भी लडेंगे जिहां गराम पंचाइत्रा जितका ही, वाड नमबर 14, वाड सदस पद के सुयोग्य कर्मठ समाज सेवी, जन जन का प्यारा, आप सब का दुलारा, आपके सुख दुख का साथी, गरीबों का मशीहा, आपके आखों का आशु पोचने वाला उमिद्वार आ गये हैं और वो हैं मोहममद आलम, अपने भाई मोहममद आलम को भारी से भारी मतों से विजय बनाना है, और अपने गराम पंचाइत्रा जितकाही के वाड नमबर 14 को विकाव स्तिल बनाना है और भाई मोहममद आलम का कहना है धुनिया की हर फुसिया आपके चर्नों में बिछा देंगे, घर घर में अमन और चैन का धीप जला देंगे, आँख मिलाओ तो गले से लगा लेंगे, और अपने छेतर में विकास की गंगा बहा देंगे पिकास की गंगा बहा देंगे के भुलालाच के तन दी, नाही कोरी हो सपोर्ट आलम भईया के ए चाची, जैके दी होय बकिभोर्ट के भुलालाच के तन दी, नाही कोरी हो सपोर्ट आलम भाईया के ये चाची जाके दीहाँ याबकी भोर भाईया तु सेगे सेगे भभुजी के ऊथा बले जई हाँ ग्राम पंचाइत्रा जिटकाही की जंता जिन्दावाद बाड नमबर चोदा की जंता जिन्दावाद आई मोहमद आलम जिन्दावाद आलम भल्या के ये चाचा बाटे रऊए लोगपाद देखे भोटावाद तुझी तोई हाँ कईले बारे बिशावाद आलम भल्या के ये चाचा बाटे रऊए लोगपाद देखे भोटावाद तुझी तोई हाँ कईले बारे बिशावाद राइटर रादी आलम के संगे नारा लगई हाँ राइटर रादी आलम के संगे नारा लगई हाँ आलम भल्या के भल्या के ये बती चिताई हाँ और भाई मुहम्मद आलम का कहिना है हाथों में गीता लेकर सीने पे कुरान रखेंगे मेल जोल बढ़ाए आपस में यही धरम इमान रखेंगे ग्राम पंचाइतरा जिटकाही की जनता जिन्दाबाद पाड नमबर चोदा की जनता जिन्दाबाद भाई मुहम्मद आलम जिन्दाबाद जिन्दाबाद भाई मुहम्मद आलम जिन्दाबाद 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 ग्राम पंचाइतरा जिटकाही वाड नमबर चोदाशे वाड सदस्य पद के सुयोग के करमत समाज सेवी जन जन का प्यारा आप सब का दुलारा आपके सुक दुख का साथी गरीबों का मशीहा आपके आखों का आशु पोचने वाला उमिद्वार आ गए है और वो है मुहम्मद आलम अपने भाई मुहम्मद आलम को भारी से भारी मतों से विजाई बनाना है और अपने ग्राम पंचाहीतरा जिटकाही के वाड नमबर चोदा को विकाल सिल बनाना है काउनो बिरोधी यनके झासाने ना अपकी तु आई है है हो आई है है हो भाईया यहाला माके है हालम भाईया के यहाल की चीताई हो ना तानी को भूलाई हा हो वाडे तोदा से विजाई बनाई हो परचार परसार कैसित बनवाने के लिए संपर्क करें